जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय गंगा मैया की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज की इस विशेष जानकारी वाली वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि क्या गंगा जी में स्नान करने से मनुष्य के पहले के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं या नहीं। क्या गंगा जी में स्नान करने से सभी पापों का नाश उसी समय हो जाता है या नहीं होता? इसी के बारे में सारी जानकारी हम आपको हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों के आधार पर देने जा रहे हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि हमारे हिंदू धर्म में गंगा मैया का बड़ा ज़्यादा महत्व बताया गया है। श्रीमद् भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण जी ने अपनी विभूतियों का वर्णन करते हुए अर्जुन से कहा था कि हे अर्जुन, सब नदियों में गंगा जी मेरा ही स्वरूप हैं। अर्थात भगवान श्री कृष्ण जी ने स्वयं अपने श्रीमुख से बताया है कि पतित पावनी मोक्षदायिनी माँ गंगा जी भगवान श्री कृष्ण जी का ही दूसरा स्वरूप हैं। जी हाँ, भगवान ने यही बताया है। श्री हरि विष्णु भगवान जी के श्री चरणों से प्रकट हुई माँ गंगा जी को भगवान शिव शंकर भोलेनाथ जी ने अपने मस्तक पर धारण किया है। यही तो गंगा माँ की महिमा है कि भगवान भोले शंकर स्वयं गंगा जी को अपने मस्तक पर धारण करते हैं। और हमारे हिंदू धर्म में गंगा जी की इतनी महिमा है कि जैसे ही हमारे हिंदू धर्म में किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है, उसका दाह संस्कार होता है, उसके पश्चात मृतक व्यक्ति की अस्थियों को गंगा जी में प्रवाहित किया जाता है ताकि उसको मोक्ष की प्राप्ति हो सके। अस्थियों को गंगा जी में प्रवाहित करने मात्र से मनुष्य को मोक्ष मिल जाता है। तो उन्हीं पतित पावनी मोक्षदायिनी माँ गंगा जी में स्नान करने से क्या हमारे सभी पापों का नाश हो जाता है या नहीं होता? इसी प्रश्न का उत्तर अब हम आपको यहाँ पर देने जा रहे हैं। एक एक बात को आप ध्यान से सुने, आधी अधूरी जानकारी लेने से कोई जानकारी नहीं मिल पाती, तो आप एक एक बात को ध्यान से सुने। तो सबसे पहली बात यह है कि हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में कई जगह पर स्पष्ट बताया गया है कि गंगा जी में स्नान करने मात्र से मनुष्य के पिछले जन्मों के सभी पापों का नाश हो जाता है और इस जन्म में उसने जो कुछ पाप कर्म किए हैं उन सब का नाश हो जाता है। लेकिन उसी व्यक्ति के सब पापों का नाश होगा जो पांच नियमों का पालन करता होगा। वो पांच नियम कौन से हैं, वो अब हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि जब आप गंगा जी में स्नान के लिए जाएं तो स्नान करने से पहले आप गंगा जी के जल को अपने मस्तक पर छिड़क लीजिए, गंगा जी के जल को अपनी आंखों पर लगा लीजिए, गंगा जी से प्रार्थना कीजिए कि हे माँ गंगा, मैं आपके जल में स्नान करना चाहता हूँ। गंगा जी से आज्ञा मांगकर आपने गंगा जी में प्रवेश करना है और वहां पर सात्विक भाव से आपने स्नान करना है। पहला नियम तो ये है। दूसरी बात, गंगा जी के जल में शरीर को मलना सख्त मना है। वहां पर शरीर को नहीं मला जाता, केवल डुबकी ही लगाई जा सकती है। गंगा स्नान का मतलब यही है कि आपने डुबकी लगानी है, शरीर को मलना नहीं है, साबुन भी नहीं लगाना है। तीसरा विशेष नियम, स्नान करते समय आपने जो वस्त्र पहने हैं उन वस्त्रों को गंगा जी में निचोड़ना या गंगा जी के पास में निचोड़ना, जिससे कि उन वस्त्रों का जल गंगा जी में मिल जाए, ये भी बिल्कुल मना है, ये भी पाप कर्म कहलाता है। इसलिए इस बात का भी ध्यान अवश्य रखना चाहिए। तो अब चौथी बात, जब आप गंगा जी में स्नान करते हैं तो आजकल क्या देखने में आता है, स्त्री और पुरुष दोनों मिलकर गंगा जी में स्नान करते हैं। हर की पौड़ी हरिद्वार में जाकर आप देख लीजिए, स्त्री और पुरुष एक दूसरे का हाथ पकड़कर स्नान करते हैं। ध्यान दीजिए, ये महापाप है। वैसे तो लोग वहां पर गंगा जी में पुण्य कमाने के लिए जाते हैं, पापों का नाश करने के लिए जाते हैं, लेकिन उनको ये नहीं मालूम कि जो स्त्री और पुरुष एक दूसरे का हाथ पकड़कर एक दूसरे को छूकर वहां पर स्नान करते हैं, वो वास्तव में पुण्य नहीं पाप ही कमा रहे हैं, वो महापाप कर रहे हैं। तो ऐसे महापाप से बचना चाहिए। गंगा जी में सात्विक भाव से भगवान की ओर मन लगाकर स्नान करना चाहिए। परिवार में स्त्री और पुरुष सभी अगर गंगा स्नान के लिए जाते हैं तो भी वहां पर हर की पौड़ी हरिद्वार में अलग-अलग स्नान किया जा सकता है, बिना एक दूसरे को छुए भी स्नान किया जा सकता है। अब पांचवा और सबसे विशेष नियम, ये पांचवा नियम बड़ा ज्यादा जरूरी है। इस पांचवें नियम को जो कोई मानेगा उसे गंगा स्नान का पूरा फल अवश्य मिलेगा ही मिलेगा, उसके सभी पापों का नाश गंगा माँ उसी क्षण कर देंगी। तो पांचवा नियम कौन सा है? आपने गंगा जी में स्नान कर लिया, आपके पिछले जन्मों के और इस जन्म के सभी पाप नष्ट हो गए। जी हाँ, गंगा माँ की यही महिमा है। लेकिन जो पांचवा नियम ये बताया गया है कि गंगा जी में स्नान करने के बाद आपने फिर घर आकर कोई पाप नहीं करना है। जी हाँ, यही विशेष नियम है। घर आकर आपने अपनी जिंदगी को ऐसे चलाना है कि आप कोई जानबूझकर पाप कर्म नहीं करें। गंगा स्नान से वापस घर आकर आपने मांस मदिरा का सेवन जीवन भर नहीं करना है। आपने पर स्त्री के साथ गमन जीवन भर नहीं करना है। जुआ आपने जीवन भर नहीं खेलना है। किसी का पैसा आपने जीवन भर नहीं हड़पना है। कुछ भी ऐसा पाप कर्म नहीं करना जो आप जानबूझकर कर रहे हो। अनजाने में पाप कर्म हो जाए तो माँ गंगा उसे क्षमा कर देती हैं, भगवान उसे क्षमा कर देते हैं। लेकिन गंगा स्नान करके वापस घर आकर जानबूझकर आपने कोई भी पाप कर्म नहीं करना। आप अगर घर आकर वापस पाप कर्म करने में लग जाएंगे तो जो पहले आपके पापों का नाश हुआ है वही पाप आपके जीवन में दोबारा जुड़ जाएंगे, आपके जीवन के अकाउंट में दोबारा जुड़ जाएंगे। फिर उन पापों को भगवान क्षमा नहीं करते हैं। गंगा स्नान से उसी व्यक्ति के पाप क्षमा होते हैं, उसी व्यक्ति के पापों का नाश होता है जो घर वापिस से आकर दोबारा पाप कर्म नहीं करता है, अपने जीवन को भगवान के चरणों में लगा देता है। तो पांचवा नियम सबसे विशेष है। वैसे तो हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में गंगा स्नान के कई नियम बताए गए हैं, लेकिन जो पांच विशेष नियम हैं हमने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। इन पांच नियमों को आप ध्यान में अवश्य रखिए। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से आज की इस विशेष वीडियो को देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, गंगा मैया की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। महालक्ष्मी माँ का सदा के लिए आपके घर में वास हो, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय पतित पावनी मोक्षदायिनी गंगा मैया की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।